एक किसान ने धन्नो और बन्नो घोड़ी के लिए एक बाड़ बनाया। धन्नो के बाड़ में 26 डंडे और बन्नो के बाड़ में 19 डंडे लगे। कुल मिलाकर बाड़ बनाने के लिए किसान ने कितने डंडों का इस्तेमाल किया? तो मैं चाहती हूँ कि मेरे इसे करने से पहले आप इस सवाल को खुद से लगाने की कोशिश करें। तो चलिए अब इसे साथ में करते हैं। पहले तो हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये जो हमें सवाल दिया हुआ है यहाँ पे, इसका मतलब क्या है। तो हमें ये कहा जा रहा है कि जो किसान है उसने दो घोड़ियों के लिए बाड़ बनाया है और जो उसकी धन्नो घोड़ी है उसके बाड़ में उसने 26 डंडे लगाए हैं। तो अगर हम यहाँ पर इस इमेज को देखें तो यहाँ पर ये रही हमारी धन्नो घोड़ी और ये है धन्नो घोड़ी का बाड़। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक कुल 26 डंडे लगे हैं इस बाड़ को बनाने में। आप चाहे तो इसे गिन सकते हैं, हालांकि मैंने इसे नहीं गिना है, लेकिन मैं उम्मीद कर रही हूँ कि यहाँ पर 26 बाड़ ही होंगे ऐसे सीधे सीधे। फिर इसके बाद उस किसान ने बन्नो घोड़ी के बाड़ में कुल 19 डंडे लगाए। तो ये रही हमारी बन्नो घोड़ी और बन्नो घोड़ी के बाड़ में लगे हैं कुल 19 डंडे यहाँ से लेकर यहाँ तक के। और अब हमसे पूछा जा रहा है कि कुल मिलाकर बाड़ बनाने के लिए किसान ने कितने डंडों का इस्तेमाल किया। तो हमसे कहा क्या जा रहा है, यहाँ हमसे जोड़ने के लिए कहा जा रहा है या घटाने के लिए, इसका पता हम कैसे लगाएंगे? तो अगर हम अपनी इस लाइन को देखें तो शुरू शुरू में ही इन्होंने कहा है कि कुल मिलाकर बाड़ बनाने के लिए किसान ने कितने डंडों का इस्तेमाल किया। यानी कि अगर हम धन्नो घोड़ी के बाड़ में लगे डंडों को और बन्नो घोड़ी के लगे बाड़ में डंडों को जोड़ दें आपस में, तो हमें पता चल जाएगा कि कुल मिलाकर यहाँ पर कितने डंडों का इस्तेमाल हुआ है। अगर हमें यहाँ पर घटाना होता तो हमारे सवाल में कुछ इस तरीके का लिखा होता कि धन्नो घोड़ी के बाड़ में बन्नो घोड़ी की बाड़ की तुलना में कितने अधिक डंडे हैं, या फिर इन दोनों घोड़ियों के बाड़ों में कितने डंडों का अंतर है। लेकिन हमें तो यहाँ पर लिखा जा रहा है कि कुल मिलाकर कितने डंडों का इस्तेमाल हुआ है। तो यहाँ पर हमें जोड़ना है, घटाना नहीं है। तो चलिए जोड़ते हैं हम 26 और 19 को और पता लगाते हैं कि कुल मिलाकर धन्नो और बन्नो घोड़ी का जो बाड़ है इन्हें बनाने में कुल कितने डंडों का इस्तेमाल हुआ है। तो 26 और 19 को जोड़ने के लिए हम अपने इकाई वाले स्थान या फिर वंस की प्लेस से शुरुआत करेंगे। तो इकाई वाले स्थान में हमारे पास है 6 और 9, तो 6 और 9 इकाइयां जोड़कर हो जाती हैं 15 इकाइयों के बराबर। तो अब इकाई वाले स्थान के नीचे हम 15 तो नहीं लिख सकते क्योंकि 15 तो दो अंकों से बना है और इकाई वाले स्थान के नीचे हमें सिर्फ एक अंक लिखना है।
तो इसे लिखने के लिए हम पंद्रह का जो है रीग्रुपिंग या फिर फिर से समूह बना देंगे। तो अगर हम पंद्रह को ध्यान से सोचें तो पंद्रह में होती हैं पाँच इकाइयाँ और इसके अलावा पंद्रह में होती हैं एक दहाई। तो एक दहाई और पाँच इकाई मिलकर बनती है पंद्रह। तो पंद्रह का पाँच मैं यहाँ इकाई वाले स्थान के नीचे लिख लूँगी और जो हमारी दहाई है उसे हम दहाई वाले स्थान पर यहाँ पर कैरी कर देंगे या फिर इसे कह सकते हैं हम कि हम यहाँ इसे हासिल कर देंगे। तो अब अगर हम अपने दहाई वाले या फिर टेंस की प्लेस को देखें तो हमारे पास है एक, दो और एक। एक और दो हो जाएंगे तीन और तीन और एक मिलकर हो जाएंगी कुल चार दहाइयाँ। तो यहाँ दहाई वाले स्थान के नीचे हम लिख सकते हैं चार, यानी कि हम कह सकते हैं कि कुल मिलाकर बाड़ बनाने के लिए किसान ने 45 डंडों का इस्तेमाल किया।